दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपना channel I Hindi Tech में। इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Airtel payment bank के सेविंग अकाउंट में अपने आधार कार्ड को कैसे link कर सकते हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी DBT के लिए, या फिर बात करें npcI का, दोनों जो है सेम ही होता है। आप अपने आधार कार्ड को किसी एक bank account में link कर सकते हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर या npcI के लिए। तो आज की इस video में हम यही बात करेंगे कि यदि अभी तक आपने अपना आधार link नहीं किया है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के लिए तो आप ये कैसे link कर सकते हैं। और मान के चलो कि आप अगर पहले दूसरे अकाउंट में, दूसरे bank account में link कर चुकी हैं तो उसे कैसे बदल सकते हैं, और Airtel payment bank के सेविंग अकाउंट में यदि link करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। फिलहाल हम आपको बता दें कि Airtel payment bank की तरफ से एक बेहतरीन ऑफर भी है कि अगर आप link करते हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर को Airtel payment bank के सेविंग अकाउंट में तो आपको बीस रुपया का कैशबैक डायरेक्टली आपके जो है सेविंग अकाउंट में एयरटेल की तरफ से क्रेडिट किया जाता है। तो सबसे पहले आप लोग करो क्या कि एयरटेल का एप्लीकेशन ओपन कर लो, और एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर जो है आपको बैंक वाला ऑप्शंस मिलेगा। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ऊपर में आपका सेविंग अकाउंट करके लिखा आएगा और बैलेंस जितने भी रहेंगे आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर कुछ बैनर है जो आप स्लाइड होते हुए देख रहे हो, तो यहाँ पर आपको मिलेगा सरकारी सहायता राशि लिखा हुआ, जहां पर बीस रुपया का कैशबैक भी लिखा गया है। तो इसी बैनर पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस बैनर पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जिसमें दो ऑप्शंस आपको सबसे पहले मिलेगा। सबसे पहला ऑप्शन है पहली बार link करना, इसमें भी आपको बीस रुपया का कैशबैक मिलेगा। और मान के चलो कि दूसरे bank account में आप link करके रखे हो और अभी आप Airtel payment bank के सेविंग अकाउंट में link करोगे तो इसके लिए भी आपको बीस रुपया का कैशबैक मिलेगा। देखिए, पहली बार link करने का मतलब यह है कि आप अपने आधार कार्ड को किसी दूसरे अकाउंट में, किसी दूसरे bank account में आपने link नहीं किया है तो आप सबसे ऊपर वाला पर क्लिक कीजिए। अगर मान के चलो कि आपने जो है दूसरे bank account में वर्तमान में link करके रखा है और उसे आप बदलना चाहते हैं, Airtel payment bank के सेविंग अकाउंट में link करना चाहते हैं, तो नीचे वाले ऑप्शंस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। दोनों में आपको ऑप्शन सेम ही आएगा, सिर्फ नीचे वाला में एक यहाँ पर जो है प्रोसेस बढ़ जाएगा कि आपको पहले वाला bank account सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर हम बता देते हैं, नीचे वाले पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर क्या है कि रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दर्ज करना है। जो एयरटेल के पेमेंट बैंक सेविंग अकाउंट में आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसे आप यहाँ पर दर्ज कीजिए और ओटीपी भेजे पर क्लिक कीजिए। जब ओटीपी आएगा उसके बाद ओटीपी डालकर आप आगे बढ़ सकते हैं। मान के चलो कि आपको पता नहीं है कि हमारा जो आधार कार्ड है वो कौन से bank account के साथ वर्तमान में DBT के लिए link है, तो इस पर हम एक डिटेल में video बना चुके हैं कि आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर हमने link दे दिया है, उस link पर क्लिक करके आप देख सकते हैं उस video को, ठीक है। दो मिनट के अंदर आप लोग पता कर लीजिएगा।
तो यहाँ पर हमने ओटीपी दर्ज कर दिया है, सिक्स डिजिट का वेरिफिकेशन कोड होता है। उसके बाद हम यहाँ पर आगे बढ़े पर क्लिक करती हैं। तो यहाँ पर लिखा जा चुका है कि your Aadhaar is already linked with Airtel payment bank saving account receiving direct benefit transfer, यानी कि जो हमारा आधार है वो पहले से ही Airtel payment bank के साथ link है, जिसके वजह से हम अभी इस आधार को link नहीं कर सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से हमारा बता दिया गया है कि मेरा जो आधार है वो पहले से ही link है। तो आप लोगों को इसके आगे क्या प्रोसेस करना होगा वो हम आपको बता देते हैं। जैसे आप यहाँ पर आगे बढ़े पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है वर्तमान में कौन से बैंक के साथ अपने आधार कार्ड को DBT के लिए link करके रखे हैं, ठीक है। तो अगर आप किसी बैंक के साथ link करके रखे हैं, आप जो है यूआईडीएआई के वेबसाइट पर जाकर चेक कर लीजिए, वहां पर जो भी बैंक बता रहा है, जैसे पेटीएम हो गया या फिर मान के चलो कि एक्सिस हो गया, जो भी बैंक बता रहा है ना वही बैंक को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। अगर आप गलत बैंक को सिलेक्ट करती हैं तो ये रिजेक्ट हो जाएगा, इतना बात आप ध्यान में रखिएगा। सही सही आप बैंक को सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद आप रिक्वेस्ट डालिए और तीन दिनों के अंदर में जो है आपका यहाँ पर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के लिए आधार Airtel payment bank के सेविंग अकाउंट के साथ link हो जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमने आपको प्रोसेस तो बताना चाहा, लेकिन यहाँ पर जो है मेरा आधार कार्ड पहले से ही link है Airtel payment bank के सेविंग अकाउंट से, जिसके वजह से यहाँ पर जो है हम आगे प्रोसेस नहीं कर पाए हैं। यहाँ पर अगर फर्स्ट टाइम भी आप लोग करते हैं तो फर्स्ट टाइम में जो है आपको कोई भी बैंक सेलेक्ट करने का जरूरत नहीं होगा, डायरेक्टली आप अपने आधार कार्ड को link कर सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार का आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। तो इस video में हमने आपको वाक्य के रूप में लगभग डिटेल में बता दिया है। यदि कोई भी दिक्कत होता है इससे आगे तो आप video के नीचे कमेंट करके हमसे जरूर पूछ लीजिएगा, और यदि आप Telegram channel से जुड़े होंगे तो हमसे वहां पर स्क्रीनशॉट भेजकर आप सहायता ले सकते हैं। जो भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है आप स्क्रीनशॉट भेजिए और उसके बाद मैं हेल्प जरूर कर दूंगा। तो इस video में लगभग इंफॉर्मेशन हमने आपको प्रोवाइड करा दिया है। उम्मीद करेंगे कि आपको यह video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को like kijiye, share kijiye और इसी तरह के video प्राप्ति के लिए channel को जरूर subscribe करें। धन्यवाद।